जय हिंद साथियों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं जेल बंदी रक्षक परीक्षा 2022 का विज्ञापन यानी कि एडवर्टीज़मेंट। ठीक है, तो आज के इस एडवर्टीज़मेंट में हम बात कर रहे हैं जेल बंदी रक्षक परीक्षा 2022 का। तो सबसे पहले हम देखते हैं विज्ञापन प्रकाशन की तिथि क्या है, तो 15 नवंबर 2022 है। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की अंतिम तिथि क्या है, तो 5 दिसंबर 2022 है। रात्रि के 12 बजे तक इस फॉर्म को भर सकते हैं और फॉर्म भरेंगे आप ऑनलाइन मोड में। ठीक है, उसका भी आप लोग अभी देखेंगे और क्या-क्या इसमें योग्यताएं मांगी गई हैं, क्या-क्या अनिवार्य योग्यताएं हैं और क्या अधिमानी योग्यताएं हैं, उनको भी आपको देखना होगा। कितने पोस्ट के लिए वैकेंसी है वो भी देखनी होगी और उसके अलावा क्या-क्या फिजिकल रिक्वायरमेंट है, क्या-क्या चीज़ें कराई जाएंगी आपसे, वो सब यहाँ पे आपको मैं बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा ताकि आ, आप जैसे जितने भी आ, भाई हैं, आप जैसे जितने भी स्टूडेंट हैं उन तक ये वीडियो पहुँच जाए। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। आज का सबसे पहला हम देखते हैं यहाँ पे, सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं रिक्तियों का विवरण। ठीक है, जेल बंदी रक्षक परीक्षा 2022 के अंतर्गत रिक्तियों की कुल संख्या 238 है। ठीक है, कितनी है? 238 यहाँ पे टोटल पोस्ट है और उसमें जेल बंदी रक्षक हेतु 214 पोस्ट हैं और महिला जेल बंदी रक्षक हेतु 24 पोस्ट हैं। टोटल मिला के 238 पोस्ट हैं। ये रिक्तियों की संख्या घट और बढ़ सकती है। ठीक है, यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं सबसे पहले और भी डिटेल में अगर हम जाएं तो यहाँ पर अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अल्प पिछड़ा वर्ग, ठीक है, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, इन सब का विवरण यहाँ पे दिया हुआ है। आप लोग इसको स्क्रीनशॉट लेके थोड़ा समझ सकते हैं। ठीक है, ये वाला हिस्सा। ओके, चलिए इस पे हम ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, देखते हैं शैक्षिक अर्हता क्या है। ठीक है, तो शैक्षिक अर्हता के लिए सबसे पहला पॉइंट है कि आपको उत्तराखंड से ही, उत्तराखंड बोर्ड से ही इंटरमीडिएट पास होना चाहिए, इंटरमीडिएट परीक्षा पास होना चाहिए या फिर उत्तराखंड से ही उसके समकक्ष घोषित परीक्षा उत्तीर्ण किया हो। ओके, और आपको देवनागरी लिपि में हिंदी का कार्यकारी ज्ञान हो। ठीक है, यानी कि हिंदी भी आपको ठीक-ठाक आती हो। उसके अलावा दूसरी जो अधिमानी अर्हता है, ठीक है, दूसरी जो अधिमानी अर्हता है वो है प्रादेशिक सेना में कम से कम दो वर्ष की अवधि तक सेवा किया हो या फिर नेशनल कैडेट कोर का बी प्रमाण पत्र प्राप्त किया हो, तो वो लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। ठीक है, और उसके अलावा भी आपको देखना होगा एज क्राइटेरिया को, अभी हम उसको देखेंगे। चलिए अब यहाँ पे शारीरिक मापदंड देख लेते हैं। शारीरिक मापदंड पर्वतीय क्षेत्र को छोड़कर सामान्य अथवा पिछड़ी अथवा तथा अनुसूचित जाति के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई जो है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए।
यानी कि पाँच फुट पाँच इंच, ठीक है। पर्वतीय क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए ऊंचाई 160 सेंटीमीटर होना चाहिए, अर्थात पाँच फुट तीन इंच, तथा अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई एक सौ सत्तावन दशमलव पाँच सेंटीमीटर होना चाहिए, यानी कि पाँच फुट दो इंच से कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और सभी के लिए वजन न्यूनतम पचपन किलोग्राम अनिवार्य है, ठीक है। उसके अलावा सीने की माप, सीने की माप सामान्य अथवा पिछड़ी जाति के अभ्यर्थियों के लिए बिना फुलाए अठहत्तर दशमलव आठ सेंटीमीटर तथा फुलाने पर तिरासी दशमलव आठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक है। बाकी यहाँ पे आप लोग इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। ये जो हिस्सा है उसका, इसका स्क्रीनशॉट लेके आप अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं है, लगभग सबका नॉर्मल होता ही है, ठीक है। अगर कोई बीमारी वामारी है तब नहीं होगा, अदरवाइज सबका सही होता है, ठीक है। शारीरिक दक्षता, शारीरिक दक्षता परीक्षा जो है पैट जिसको बोलते हैं, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, इसमें शारीरिक दक्षता परीक्षा में सौ अंकों का ये होगा और इसमें निम्न विवरण के अनुसार जिसमें भर्ती की कुल न्यूनतम पचास अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा, जी ठीक है। पचास अंक इनमें से अनिवार्य होगा आपको प्राप्त करना, उससे अगर नीचे लेके आते हैं तो आप लोग डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। क्रिकेट का जो बॉल है उसको थ्रो करने का जो आ, आपको उससे थ्रो करवाया जाएगा वो पचास मीटर से आ, नीचे नहीं होना चाहिए, बीस अंक का है, ठीक है। पचास मीटर जो है वो उस पर दस अंक मिलेंगे, पचपन मीटर अगर आप फेंकते हैं तो बारह अंक मिलेंगे। इसी प्रकार से सत्तर मीटर आप फेंकते हैं मैक्सिमम तो बीस अंक आपको पूरा का पूरा मिल जाएगा, ठीक है। यानी कि इसका जो पूर्णांक है वो बीस अंकों का है। बीस अंकों में से आपको कितना अंक लेके आते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। यानी कि इसमें अगर आप फिफ्टी परसेंट नंबर से नीचे लेके आते हैं, यानी पचास मीटर से नीचे फेंकते हैं तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, ठीक है। लंबी कूद में नहीं जा पाएंगे आप। लंबी कूद में देखिए ये भी बीस अंकों का है, इसमें तेरह फीट कूदते हैं तो दस अंक, चौदह फीट कूदते हैं तो बारह अंक, इसी प्रकार से मैक्सिमम अट्ठारह फीट है उस पर आपको बीस अंक मिलेंगे, ठीक है। तो कम से कम तेरह फीट आपकी लंबी कूद होनी चाहिए, उससे अगर नीचे होते हैं तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, ठीक है। चिनिंग अप, चिनिंग अप, चिनिंग अप, अप में देखिए बीम जिसमें खींचना होता है, पूर्णांक बीस अंक का है। अभ्यर्थी अंडर ग्रिप, ओवर ग्रिप जो चाहे कर सकता है, ठीक है। पाँच बार छूना है, पाँच बार अगर छू लेते हैं तो दस अंक मिलेंगे, सात बार छूते हैं तो बारह अंक मिलेंगे, मैक्सिमम दस बार छूते हैं तो बीस अंक मिलेंगे। दस बार अगर पूरा छू लेते हैं तो आपको पूरे में पूरा नंबर मिल जाएगा। मिनिमम पाँच बार तो आपको छूना ही है, जिसमें मिनिमम दस अंक आपको मिलेंगे, ठीक है। इससे नीचे अगर आप करते हैं तो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, ओके। तो यहाँ पे बैठक भी लगाना है, बैठक पचास, बैठक दो मिनट में चार अंक मिलेंगे, ये तो दस अंकों का है, इसका पूर्णांक जो जो है दस अंकों का है, ठीक है। ऐसी सौ बैठक लगाते हैं तो दो मिनट में अगर सौ लगा लेते हैं तो आपको पूरा का पूरा दस अंक मिल जाएगा।
25 दंड अगर आप चार मिनट में लगाते हैं तो चार अंक, पैंतीस दंड आप चार मिनट में लगाते हैं तो छः अंक। ऐसे ही पचहत्तर दंड अगर आप चार मिनट में लगा लेते हैं तो दस अंक पूरा आपको मिल जाएगा। इस प्रकार से आप, आपका सिलेक्शन पक्का हो जाएगा, ठीक है। दौड़ भी, दौड़ व चाल तीन किलोमीटर पूर्णांक है इसका बीस। अगर बीस मिनट में आप दौड़ पूरा कर लेते हैं तीन किलोमीटर का चाल जो है तो आपको दस दस नंबर। ऐसे ही अगर आप तीन किलोमीटर आप दौड़ लेते हैं दस मिनट में तो आपको बीस नंबर पूरा मिल जाएगा, एक्सीलेंट हो जाएंगे, ठीक है। तो ये तो आपका रहा आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। महिला के लिए ये एजुकेशनल जो अर्हता है, अनिवार्य अर्हता और अधिमानी अर्हता जो है सेम है, ठीक है। अब इसमें शारीरिक मापदंड में थोड़ा सा चेंज होगा। पर्वतीय क्षेत्र को छोड़कर सामान्य पिछड़ी जाति के अभ्यर्थियों के लिए ऊंचाई एक सौ बावन सेंटीमीटर, पर्वतीय क्षेत्र तथा अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए अभ्यर्थियों के लिए ऊंचाई एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर से कम नहीं होनी चाहिए। सभी के लिए वजन न्यूनतम 45 किलोग्राम होना चाहिए, ओके। और दृष्टि जो है आंखों का सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए, दूसरी आंख में सिक्स बाई सिक्स से कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। बाकी आप इसको अच्छे से देख लीजिएगा, ये जहाँ तक अगर स्वस्थ होगा तो सबका नॉर्मली होता है। शारीरिक दक्षता जो है ये भी इनका भी सौ होगा, लेकिन इनमें बहुत सारी चीज़ें छोड़ दी गई हैं। इनमें केवल चिनिंग अप होगा, ठीक है, बीम, और बीम में पाँच बार छूना है पच्चीस अंक मिलेंगे, छः बार छूना है तीस अंक मिलेंगे, सात बार अगर छू लेती है अभ्यर्थिनी तो चालीस अंक, आठ बार अगर छू लेती है पचास अंक, ठीक है। तो ये इस तरीके से इसमें अंकों का बंटवारा होगा। और दौड़ और चाल जो है दो किलोमीटर दौड़ना होगा, पचास अंकों का है। और अगर पंद्रह मिनट में अगर ये दौड़ पूरा हो जाता है इसका तो आ, उनको पच्चीस अंक, चौदह मिनट में अगर पूरा होता है तो तीस अंक, बारह मिनट में पूरा होता है तो चालीस मिनट चालीस अंक, और दस मिनट में पूरा कर लेती है अभ्यर्थिनी तो पचास अंक, ठीक है। तो इस इस तरीके से ये आ, जो है पूरा करना पड़ेगा, ठीक है। आयु सीमा इक्कीस से पैंतीस वर्ष होनी चाहिए, ओके। अधिकतम आयु सीमा एज पर गवर्नमेंट ऑर्डर मिलेगा ही मिलेगा। एस सी एस टी को पाँच वर्ष मिलता है, ओ बी सी को तीन वर्ष और जनरल को छूट नहीं मिलती है, ठीक है। आरक्षण जो है वो नॉर्मल जो जैसा मिलता है वो मिलता रहेगा। और इसके बाद हम लोग देख लेते हैं कुछ और अगर विशेष है तो। राष्ट्रीयता वगैरह पता है, इंडियन अगर है तो यहाँ पर भर सकते हैं फॉर्म, ठीक है। चरित्र वगैरह अच्छा होना चाहिए, वैवाहिक स्थिति, सेवा में नियुक्ति के लिए ऐसा पुरुष अभ्यर्थी पात्र नहीं होगा जिसकी एक से अधिक पत्नियां जीवित हों, ठीक है।
ऑनलाइन आवेदन की किए जाने की जो प्रक्रिया है वो जब फॉर्म भरेंगे तो स्टेप बाय स्टेप सब कुछ समझ में आता जाएगा, ठीक है। बाकी यहाँ पर है, इसका पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा, आप लोग वहाँ से जाके देख लीजिएगा, ठीक है। और जो भी समझ में ना आए तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, मैं आपके कमेंट्स को पढ़ के आपको मैं सॉल्यूशन प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।